हेलो दोस्तों, किसी ने बड़े कमाल की बात कही है, अपने दुखों को छिपाईए, क्योंकि किसी को यहाँ आपके दुखों की कोई परवान नहीं है, आज की कहानी है, अपनी तुलना दुसरों से नहीं करनी चाहिए एक बार की बात है, किसी जंगल में एक तोता रहता था, वो बहुत ही खुस था, क्योंकि उसकी ज्यादा एक चाहे नहीं थी, वो अपनी जिंदगी से संतुष्ट था, लेकिन एक बार उसने जंगल में किसी हंस को देख लिया, और उसे देखते ही सोचने लगा गी, यह प्रा खुस रहता होगा, कमुवा हंस के पास गया, और पूछा, भाई तुम इतने संदर हो, इसलिए तुम बहुत खुस रहते होगे, इस पर हंस ने जवाब दिया, हाँ, पहले मैं बहुत खुस रहता था, जग तक मैंने तोते को नहीं देखा, उसने उसे देखने के बात से और वो सुर्ख हरे रंग का था, सच में वा बहुत खुबसूरत था, अब कमुवे ने सोचा की, हंस तु तोते को सबसे सुन्दर बता रहा है, तो फिर उसे देखना होगा, कमुवा तोते के पास गया और पूछा, भाई तुम दो-दो रंग पाकर बड़े खुस होगे, इ कमुवा है, या तो मैं पता करके ही रहूंगा, इसलिए अब वहां मोर से मिलने के लिए निकल पड़ा, कमुवे ने मोर को जंगल में ढूंडा, लेकिन उसे पूरे जंगल में एक भी मोर नहीं मिला, और मोर को ढूंडते ढूंडते वा चिडिया धर में पहुँच गया, व तुम्हारे साथ लोग फोटनों खिचवाने के लिए आते हैं, तुम्हें तो बहुत अच्छा लगता होगा, और तुम तो दुन्या के सबसे खुस जीव होगे, इस पर मोर ने दुखी होते हुए कहा, भाई, अगर सुन्दर हूं तो भी क्या फर्क पड़ता है, मुझे ल दुन्या के सबसे संतुष्ट और खुस जीव, तुम्हें होना चाहिए, क्योंकि तुम अजाद रहते हो, क्योंगा है रहान रह गया, क्योंकि उसके जीवन की अहमियत कोई दूसरा बता गया, दोस्तों, ऐसे ही हम लोगों के साथ भी होता है, हम अपने खुसियों और गु क्योंकि तुमियत समझ कर खुस नहीं होते, लेकिन दूसरों की छोटी खुसी भी हमें बड़ी लगती है, जबकि हम अपनी बड़ी खुसियों को इग्नोर कर देते हैं, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, रोज ऐसे कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब गोई कर देते हुई हमें, हमे .